मैं मुबारक बात देना चाहता हूँ, खास तोर से गुलबरगार नॉर्थ के जो 53,000 वोट दिलाकर जो रादा कृष्णा सहाब को जीत दिलाएं, मैं गुलबरगार नॉर्थ की अवाम को, खास तोर से हमारी मेडम कनिस फातिमा साहेबा को, लोगों को ये समझ में आया है कि देश को बचाने का इलेक्शन था इस बार, इसलिए तमाम लोग आज देखे आप देश में हालत क्या है, 239, 239 सीट्स इंडिया गडबंधन को दिलाएं, मैं समझता हूँ, आज जितने भी एंडिया के साथ गडबंधन है, वो भी शाम तक इंडिया के साथ आकर आज देश स्टाफ, एर कंडिशनर, स्मार्ट क्लासे, अडमिशन आ नाओ ओपन, कॉंटक्ट फर मोर देटेल्स, इस बार लोग हिंदुस्तान को बचाने के लिए, हंदुस्तान के संविधान को बचाने के लिए, रोजगार के लिए, और ये जो तानाशाही चल रही थी देश में, उ तानाशाही को खतम करने के लिए, जो हमारा देश, इंडिपेंडन देश है, उस देश को बचाने के लिए, जो लोग एक तरफ होकर जो ओट किये हैं, मेरी जानिब से, दिल की गहरायों से, तमाम अवाम को मैं मुबारक बात देना चाहता हूं, मुबारक खास तोर से, गु इस फातिमा साहिबा को जो बहतरीन काम करकर रादाकृष्णा साहब को एक मजबूती दिये हैं, और रादाकृष्णा साहब उसकी वज़े से, आज जीत कराये हैं, मैं आज आज आपकी जानिब से, हमारे लीडर AICC के सदर, जो मलिक अरजन खरगे साहाब हैं, जो देश भ पॉलिसी से उनके बारे में लोगों के बीच में जाकर बताया है, और लोगों को ये समझ में आया है, कि ये देश को बचाने का इलेक्शन था इस बार, इसलिए तमाम लोग आज देखिए आप देश में आलत क्या है, 239 seats इंडिया घडबंदन को दिलाये हैं, मैं समझता आज जितने भी एंडिया के साथ घडबंदन है, वो भी शाम तक इंडिया के साथ आकर आज देश में है एक सेकुलर सरकार बनाएंगे, इसी मुझे उम्मीद है, मैं दिल की गहरायों से रादा कृष्ण सहाब को, और मलीकर जुन करगे सहाब को, प्रियां करगे सहाब को, और हमारे शन्प्रकाश्पाटिल सहाब को मैं मुबारक बात देना जाता हूं, उनके कामों को देखकर लोग ने आज रादाकृष्ण सहाब को यहां से जिता कर बेजा है।